नमस्कार, वेलकम, अभिनंदन। मैं astrologer, numerologist, vastu consultant Sarita Gupta आप सबका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज मैं बात करूंगी सीढ़ियों के बारे में। घर की सीढ़ियाँ हो, ऑफिस की सीढ़ियाँ हो, किसी फैक्ट्री की सीढ़ियाँ हो, आपके किसी भी बिल्डिंग की सीढ़ियाँ हो, सीढ़ियों का vastu में बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। वैसे तो हर जो निर्माण करते हैं vastu अनुरूप होता है, परंतु सीढ़ियाँ सबसे ज़्यादा अपने पर भार सहन करती हैं और वो सीढ़ियों को हमने कौन सी दिशा में बनाना है ये बहुत इंपॉर्टेंट रहता है। गलत सीढ़ियाँ हमारे साथ क्या परिणाम लाती हैं और कैसे उनको रेक्टिफाई करें उसको, तो ये जानेंगे आज। जहाँ किसी भवन की सीढ़ियाँ हमें ऊपरी मंजिल तक ले जाती हैं, वहीं हमें बेसमेंट में भी ले जाती है। सीढ़ियों में जाना हो हमें ऊपर के फ्लोर पे और अगर हम गलती से नीचे उतर गए या कोई और फ्लोर पे उतर गए तो वैसे ही नुकसान होता है जैसे कि हम लिफ्ट पर गलत बटन दबाने से टॉप फ्लोर की जगह बेसमेंट में चले गए या बेसमेंट की जगह या फर्स्ट किसी भी फ्लोर पे जाना है दूसरे के घर की जो आपने घंटी दबा दी। इसी प्रकार से गलत दिशा में बनी हुई जो सीढ़ियाँ होती है वो मुसीबत का कारण बनती हैं और vastu दोष का निर्माण करती हैं। इसलिए हमेशा सीढ़ियाँ बनाते समय सावधानी रखनी चाहिए। अब क्या सावधानी बरतनी चाहिए, आइए जानते हैं। सबसे पहले सीढ़ियों को दक्षिण पश्चिम दिशा चुननी चाहिए सीढ़ियों के लिए, वो बेस्ट है क्योंकि वो vastu पुरुष के पैर हैं और उनमें बाहर सहने की क्षमता है। वहाँ दिशा ना तो वेस्ट में बना सकते हैं, फिर नॉर्थ वेस्ट में बना सकते हैं। पर भूल करके भी अगर आप कोई नई बिल्डिंग बना रहे हैं और वहाँ पर अगर आपने पूर्व, उत्तर या उत्तर पूर्व में सीढ़ियाँ बना दी तो वो दिक्कत का कारण बन सकती है। तो भूल करके भी वहाँ सीढ़ियाँ ना बनाएं। vastu के अनुसार ये दिशा हल्की रहनी चाहिए और हल्का निर्माण, घर का निचला हिस्सा और हल्का होना चाहिए। अगर उत्तर से दक्षिण की ओर आप अगर सीढ़ियाँ बना रहे हैं तो आपको क्या ध्यान रखना है कि वो पूर्व की दीवार से थोड़ा सा हटके हों, यानी पूर्व की दीवार को टच ना करें, क्योंकि पूर्व की दीवार अगर टच करते हैं तो पूर्व जो है आपका हैवी हो जाता है। ज़्यादा से ज़्यादा नाइन जो सीढ़ियाँ बनाते हैं उसकी जो हाइट है उसकी जो ज़्यादा से ज़्यादा नौ इंच से ज़्यादा ऊंची ना हो। और सीढ़ी की संख्या के बारे में बात कर लेते हैं। ध्यान रखें सीढ़ियों की संख्या विषम होनी चाहिए, सम संख्या में नहीं होनी चाहिए। जैसे कि पाँच, सात, नौ, ग्यारह, तेरह, पंद्रह, सत्रह, सम संख्या में बनी हुई सीढ़ियाँ जो हैं दिक्कत देती हैं। अब क्या उपाय करें अगर आपकी सीढ़ियों में कुछ ऐसे ऐसे vastu इफेक्ट्स हैं तो हम जानते हैं कौन-कौन से हैं। सीढ़ियों के नीचे बिल्कुल भी अंधेरा ना होने दें, वहाँ पर प्राकृतिक प्रकाश ज़रूर आना चाहिए। अगर किसी कारण से प्राकृतिक प्रकाश नहीं आ रहा तो हमें लाइट अथवा रोशनी का प्रबंध करना चाहिए, हमेशा लाइट जली रहनी चाहिए। सीढ़ियों के नीचे पूजा घर, बाथरूम या टॉयलेट या किचन बिल्कुल भी भूल कर ना बनाएं।
और सीढ़ियाँ अगर कहीं से टूट फूट गई हैं तो उनको तुरंत रिपेयर कराएं, क्योंकि जो टूटी हुई सीढ़ियाँ होती हैं हमारे भाग्य को भी जो है ख़राब कर देती हैं। सीढ़ियों पे पत्थर कौन सा लगाएं, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। सीढ़ियों पर सफ़ेद रंग का पत्थर लगाएं, बहुत ज़्यादा रंग बिरंगी या भड़कीली सीढ़ियाँ ना लगाएं। या फिर आप जो है साउथ दिशा के हिसाब से हल्का सा मैरून कलर ले सकते हैं या येलो कलर की सीढ़ियाँ ले सकते हैं अगर आपको कलरफुल बनानी है, पर भूल कर भी काले नीले रंग की पत्थर वाली सीढ़ियाँ बिल्कुल भी ना बनाएं। सीढ़ियों के नीचे तुलसी का पौधा ज़रूर रखें। तुलसी का पौधा जो है घर में ग्रोथ, तरक्की और जो है संपन्नता लेकर आता है। सीढ़ियाँ बनाते समय रंग और हाइट का बहुत ज़्यादा, जैसे मैंने बताया कि नौ इंच से ऊंची सीढ़ियाँ नहीं होनी चाहिए। और रंग मैंने बताया दिशा के अनुसार, अगर पश्चिम में है या नॉर्थ वेस्ट में है या साउथ में है, साउथ वेस्ट में, तो आप वो ध्यान रख सकते हैं। इससे संबंधित अगर आपके कोई सवाल है तो कमेंट सेक्शन में आप कमेंट कर सकते हैं। आप अपने परामर्श के लिए कॉल कर सकते हैं नीचे दिए गए नंबर पर। साथ ही इस वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।